आज हम ग्लूटेन फ्री namak para बनाएंगे, मतलब कि आटे से आज हम बिल्कुल क्रिस्पी करारा namak para बनाएंगे, बिल्कुल हलवाई जैसा। तो चलिए रेसिपी देखते हैं। यहाँ पर हमने सफ़ेद वाला आटा लिया है, गेहूं का आटा है ये एक कप। अगर आपके पास सफ़ेद आटा नहीं है तो आप आधा लाल आटा और आधा जो है वो मैदा लेकर के भी बना सकते हैं। वैसे इजीली ये अवेलेबल है सफ़ेद आटा। इसके अंदर मैंने नमक डाल दिया है और अब डाल देते हैं अजवाइन। अजवाइन मैंने कितनी लिया है, एक टीस्पून। और सारी चीज़ों को हाथों से थोड़ा मिला देते हैं। नमक पारे के अंदर अगर अजवाइन नहीं हो तो नमक पारे का बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता है दोस्तों। यहाँ पर अब मोइन के लिए मैंने डाल देना है दो से तीन टेबल स्पून भर करके तेल, और तेल डाल करके खूब मसल मसल करके इसके अंदर जो है ना मिक्स करेंगे। इससे नमक पारे बहुत ही क्रिस्पी और करारे बनेंगे। ये दोनों हाथों से इस तरीके से मैं घस रही हूँ ताकि मोइन हमारा बहुत ही अच्छा रेडी हो। तो ये देखिए क्रम्बली होने लग गया है बिल्कुल ब्रेड क्रम्ब की तरह और बहुत ही अच्छा बाइंड हो गया है। तो अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके एकदम टाइट डो लगाएंगे। इसका डो बिल्कुल भी सॉफ्ट मत लगाइएगा, टाइट डो लगाइएगा, क्योंकि हमें इनको बेलना है फिर कट करना है। अगर आपने सॉफ्ट डो लगा दिया है तो फिर वहाँ पर आपको क्या होगा कि वो चिपकना शुरू हो जाएगा एक दूसरे से और namak para क्रिस्पी भी नहीं बनेगा। और ये आटे का है तो आपको और भी इस चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है जी। चलिए हमने इस तरीके से सारा कंबाइन कर लिया है और अच्छे से हमने गूंद लिया। और अब हम इसको जो है रख देते हैं रेस्ट करने के लिए। आटे का ढलना बहुत ज़रूरी है, चाहे आप मैदे से बना रहे हो या आटे से, आपको इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने देना है। तो चलिए पंद्रह मिनट हो चुका है और अब हम फटाफट से इसको बेलना शुरू करेंगे। इतने सारे में बहुत ही अच्छी खासी क्वांटिटी में जो है ना, यानी एक कप आटे में बहुत ही अच्छी खासी क्वांटिटी में नमक पारे घर में बन जाते हैं और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। कुछ भी इसके अंदर नहीं है, बहुत ही आसान रेसिपी है। अब हम इसको फटाफट बेलना शुरू करेंगे। बहुत ही हल्का सा मैं यहाँ पर सूखा आटा लगा रही हूँ और आटा लगा करके हम इसको बिल्कुल पतला बेलेंगे। जितना पतला आप बेलेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। मतलब पतला से ये मतलब है ऐसा भी पतला मत बेल दीजिएगा कि वो फट जाए, बट आपको पतला ही बेलना है, ठीक है जी। रोटी से बहुत पतला आपको बेलना है, जब भी नमक पारे एकदम क्रिस्पी कुरकुरे से होंगे। अगर आपने मोटा बेल दिया ना तो फिर वो सॉफ्ट हो जाएंगे बाद में, फूल तो जाएंगे लेकिन सॉफ्ट हो जाएंगे। तो चलिए हम फटाफट से, ये देखिए बड़ी रोटी हमने रेडी कर लिया है। आप इसकी थिकनेस देख रहे हैं कितनी पतली है, रोटी से भी पतला है ये। अब हम फटाफट से नमक पारे यहाँ पर छुरी से काटना शुरू करते हैं। तो एक नाइफ़ से इस तरीके से किनारे से आपको एक स्ट्रिप की तरह आपको कट करते जाना है। अगर आपने स्ट्रिप छोटी छोटी काटी, पतली पतली, तो नमक पारे छोटे बनेंगे। अगर आपने गैप ज़्यादा रखा, यानी कि आधी इंच या पौने इंच का रखा, तो फिर नमक पारे बड़े बनेंगे। ये चीज़ यहाँ पर ये है। अगर आपको छोटे बड़े आपके हाथ में आपको कौन सा पसंद है वो आप यहाँ पर अपनी पसंद के अकॉर्डिंग जो है वो कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने पूरा कट कर लिया है और अब नाइफ़ को हम बेस पर डाल करके इस तरह से नमक पारे को निकाल रहे हैं।
और सारा हम निकाल करके एक बार में प्लेट में रख लेंगे। उसके बाद में अब हम दूसरा बैच जो है वो फटाफट से बेलना शुरू करते हैं। तो दूसरा वाला भी आपको इसी तरीके से कट करना है। आपको समझ आ रहा होगा कि कितना पतला है ये, बहुत ही थिन मैंने इनको बेला है। ऑयल भी हमने रख दिया है गर्म होने के लिए। और सारा अब हम एक प्लेट में पहले रेडी कर लेते हैं। आपको सारा बेल करके कट कर लेना है, उसके बाद ही सबको एक साथ फ्राई करना है। तेल हमारा जो है यहाँ पर गर्म हो गया है। बहुत ज़्यादा स्मोक वाला तेल आपको नहीं गर्म करना है, बस गर्म होना चाहिए अच्छा, जैसा हम भजिया पकौड़े ये सब बनाते हैं। और एक नमक पारा डाल करके इस तरीके से मैं चेक कर रही हूँ। ये देखिए ऑयल का टेम्परेचर बिल्कुल राइट है। चलिए अब हम इस तरीके से नमक पारा डाल देते हैं इसके अंदर। और बहुत ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप बिगनर हैं और हाथों से इस तरीके से डालेंगे तो आप के ऊपर हाथों पे छींटे आ सकते हैं। तो इसलिए आप क्या करिएगा कि जिस करछी से हम चलाने वाले हैं ना नमक पारे को, उसके अंदर रख करके फिर आप जो है ऑयल में डालिए। जैसा कि मैंने आटे का शक्कर पारा अभी जल्दी ही बनाया है, उसमें मैंने उसी तरीके से डाला है। तो आप जो है वहाँ से चेकआउट भी कर सकते हैं रेसिपी। वो भी आटे के शक्कर पारे बहुत ही डिलीशियस बने हुए हैं। ऊपर आई बटन में लिंक है, आप चेकआउट कर लीजिएगा। मेरे और भी रेसिपी को आप प्लीज़ चेकआउट करिए, अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। अब यहाँ पर फ्लेम बिल्कुल स्लो करके इन्हें जो है ना अच्छे से फ्राई करना है। हाई फ्लेम पर अगर हम फ्राई करेंगे तो नमक पारे कलर तो ले लेंगे, लेकिन ये क्रिस्पी नहीं बनेंगे, तो फिर मज़ा ही नहीं आएगा नमक पारे का। ये देखिए ये रेडी हो गया है। अब हमें इनको निकाल लेना है किचन टॉवल पे, ताकि एक्स्ट्रा जो भी ऑयल है ये ऑब्जॉर्व कर लें। एक महीने तक आप इनको आराम से स्टोर करके खा सकते हैं, बट ये बचते ही कहाँ है, जिसको देखो वो चाय पे खाया जा रहा है। तो ये ज़्यादा बचते नहीं है। दो दिन में जितना मैंने बनाया है ये हमारे यहाँ दो दिन में ही ख़त्म हो गया। आपको ज़्यादा बनाना है अगर पंद्रह बीस दिन के लिए तो आप डबल क्वांटिटी कर दीजिए। मोयन आपको डबल कर देना होगा। सॉल्ट कुछ भी नहीं है, बहुत ही ईजी और आसान रेसिपी है नमक पारे की। आप भी इसको ट्राई करिएगा। चलिए हमारे सारे नमक पारे लगभग रेडी हो चुके हैं और मैं आपको इसकी क्रिस्पीनेस दिखाती हूँ। ये देखिए, देखा आपने दोस्तों कितना क्रिस्पी और करारा ये Aate se namakpara बना है। ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। कल मैं फिर आऊँगी नई रेसिपी के साथ में। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.